एलो प्रेंडस हम आरी सागरवाल मैत के सोलेशन कर रहे हैं हम सिंप्रिफिकेटर स्टार्ट कर रखते हैं और सिंप्रिफिकेशन चेप्टर के हम पांच पार्ट कर चुके हैं आज हम six पार्ट करेंगे क्वे गुश्टन है यदि 2 व्राबर X plus 1 upon 1 plus 1 upon 3 plus 1 by 4 X तो X कमान निकलना है कि हमारा X कमान क्या होगा X कमान निकलना है कि X कमान क्या होगा हमें यहां पर X कमान निकलना है तो कैसे सोल करेंगे यह 2 X plus इस ट्रम को सोल करेंगे पहले हम क्या आएगा 1 upon 1 plus 1 upon इसमें क्या होगा 4 LPM 4 3 जा 12 plus 1 13 और 4 उपर आजाएगा फिर क्या आएगा 2 बराबर X plus इसको सोल करेंगे 1 upon 13 plus 1 क्या होता है 4 तो 13 plus 4 17 और यह 13 उपर चना जाएगा अब क्या करेंगे X निकलना है तो इस ट्रम को उदर बेज देंगे X बराबर 2 minus 13 upon 17 अब 17 LPM लेना है अंसर हो जाएगा तो हमने क्या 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 है बेस क्या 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 है यहां से स्टार्ट करना तो यहां से X कमान कितना आएगा हम यह निकलने तो एक तो यह सिंपल वे में सोल करके निकलने इसके ओप्सन दे रखका है फर्स्ट वाड़ा 1 by 3 सेकिंड वाड़ा 2 by 3 थर्ड है 3 by 5 और 4 है 5 by 3 चार ओप्सन दे रखके है इन ओप्सन में से हमें बताना है कि कौन सा अंसर आएगा एक तो सिंपल वे है इसको सोल करके हम निकलने वो X की वेलू एक ओप्सन पूट करके देखेंगे तो मुझे तो लगता है कि दोनों में सेम पड़ेगा ओप्सन वाड़े पूट करके देखेंगे फिर सोल करेंगे वो जगा लेंदी पड़ेगा तो हम इसको सिंपल वे में करके देखते हैं 2x upon 1 plus 1 upon 1 plus x upon 1 minus x की value के है 1 नीचे से solve करना start करेंगे 2x upon 1 plus 1 upon 1 minus x LCM आएगा तो 1 minus x और plus x upon में क्या आ जाएगा 1 minus x और वो उपर चला जाएगा equal to के है 1 उसके बाद क्या करेंगे 2x 1 plus में 1 minus x और x से x कट गया तो क्या बचेगा 1 बराबर 1 अब क्या हैगा 2x upon में 1 plus 1 क्या होता है 2 और minus x बराबर 1 अब cross multiply करेंगे तो क्या है का cross multiply करने के बाद 2x बराबर 2 minus x अब 2x है और यह x minus का है तो इधर plus का हो जाएगा बराबर 2 2x plus x क्या होगा है 3x बराबर 2 x की value क्या निकलेगी हम 2 को की इधर multiply में तो divide तो x की value क्या आगई 2 by 3 हमारा right option हो जाएगा तो आने क्या किया curl किया निचे से trump start करेंगे तोल करना और फिर हमारा x की value क्या आगई 2 by 3 आगई next question next question क्या है 13 upon 48 इन में से किस की value 13 over 48 है हमें यह निकलना है तो हमें sol करके देखना पड़ेगा इन में किस की value 13 over 48 आ रही है तो हम पहले A option को sol करके देखें B को C और D इन में से जो 13 over 48 हमारा answer आएगा वो हमारा option ठीक हो जाएगा तो इसमें तो best calculation करना है या 16 LCM लेंगे 16 plus 17 तो 16 upon 17 17 LCM लेंगे 51 plus में 16 ऐसे हमे sol करके देखना है कि अगर 13 over 48 आ रहा है तो हमारे A option ठीक हो जाएगा नहीं तो हम then B चेक करेंगे फिर C को चेक करेंगे और D को जिस option में 13 over 48 answer आएगा sol करने के बाद वही option हमारा cracked option हो जाएगा तो इसमें सिरफ calculation करनी है तो इसको खुद try करके देखना है Next question Next question है यदि A plus B plus C बराबर 0 हो तो A square upon B C plus B square upon C A plus C square upon A B क्या होगा M B 266 में आया हुआ question है तो हम इसको कैसे sol करेंगे A plus B plus C 0 है तो A square plus B C B square upon C A C square upon A B इसमें नीचे क्या दिखाई दे रहा है A B C तो हम LTM ले लेंगे A B C इदर B C है तो A के multiply करेंगे A square दे तो क्या होगा A Q ये क्या होगा B Q और ये क्या होगा C Q यहां तक समझ में आया अब A plus B plus C की value क्या दे रहे है कि जीरों अब A A Q plus B Q plus C Q माइनस 3 A B C बराबर क्या होता है A plus B plus C A square plus B square plus C square माइनस A B माइनस B C माइनस C ये पोर्मूला होता है A Q plus B Q plus C Q का पोर्मूला होता है तो ये पोर्मूला तो बहुत जाला जगे यूज होता है तो ये पोर्मूला याद रखना है कि A Q plus B Q plus C Q माइनस 3 A B C बराबर A plus B plus C रेकिट में फिर A square plus B square माइनस A B माइनस B C और माइनस C A ये पोर्मूला हो गए हमारे याँपर अब हम ये आगे सोल करना है क्यूस्चन को तो कैसे सोल करेंगे हम आगे अब A Q plus B Q plus C Q और माइनस 3 A B C की वैलू क्या है जीरो है जैसे हमने A plus B plus C की वैलू जीरो रखी तो ये पूरा की पूरी ट्रम जीरो हो जाएगी और A Q plus B Q plus C Q की वैलू कितनी आ जाएगी माइनस 3 A B C इदर आके पूरा में आ जाएगी तो ये तो फूर्मूला होता है ये तो याद रखना पड़ेगा और इसमें हमने A plus B plus C की वैलू जीरो रखी तो A Q plus B Q plus C Q की वैलू ये आखे अब हम AQ plus BQ BQ plus CQ की value उठा के इधर रखेंगे तो यह क्या आज़ा AQ plus BQ plus CQ अब उन में A, B, C अब AQ plus BQ plus CQ की value क्या आ गई 3A, B, C अब उन में क्या है A, B, C ABC से ABC कट गया तो उमारा answer क्या गया 3 हमारा answer आ गया नेक्स्ट क्यूशन 54, 55 X-Y का whole cube plus Y-Z का whole cube plus Z-X का whole cube divide में 9 X-Y, Y-Z, Z-X इसको solve करने के बाद बताने की answer क्या आएगा तो इसको solve करेंगे तो हम answer बताना है की हमारा answer क्या आएगा तो almost time 90% जब same pattern चल रहा हो न देखो power 3, 3 X-Y, Y-Z, Z-X ये same pattern चल रहा हो तो हमारे क्या होता है की value almost 1 ही आती है फिर भी 99% तो 1 ही आएगी एक परसेंट का chance रहता है की 1 न आए तो हम इसको solve करके देखेंगे की हमारी value क्या आएगी तो एक तो ये है किसी 10 का X-Y cube का formula रखके और फिर हम कोल के देखेंगे की इसकी value क्या आएगी वैसे solve करेंगे एक हम क्या कर सकते है इसमें की X, Y, Z की कोई value पूट करके देख लो और उसके बाद हमारा जो answer आएगा वो हमारा answer हो जाएगा यहाँ पर तो हम क्या करेंगे X-Y को A मान लेंगे X-Y को A मान ला Y-Z को B और Z-X को हमने C मान लिया तो X-Y की जगए A क्यूब Y-B की जगए B और क्यूब Z-X की जगए C क्यूब अब उन में 9 A इंटू B इंटू C अब यह क्या हो जाएगा इदर A Q प्लस B Q प्लस C क्यूब 9 A B C तो A Q प्लस B Q प्लस C क्या होता है इसका A प्लस B प्लस C करके देखो तो क्या है का X-Y Y-Z और Z-X तो X-Y X-X Z से Z और Y से Y तो 0 हो गया तो A प्लस B प्लस C बराबर 0 हो गया तो A Q प्लस B Q प्लस C Q का फॉर्मूला क्या होता है इससे पहले वाड़े क्यूशन में मैंने बताया था A Q प्लस B Q प्लस C Q माइनस 3 A B C बराबर A A प्लस B प्लस C इन्टो A स्केर प्लस B स्केर प्लस C स्केर माइनस A B माइनस B C माइनस C तो यहाँ पर A प्लस B प्लस C 0 है तो A Q प्लस B Q प्लस C Q की वैलू क्या हो जाएगी 3 A.B.C अपोन में क्या है 9 A.B.C तो ABC से ABC कट गया तो 1 upon 3 हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा तो हमारा आंसर क्या है 1 upon 3 नेक्स्ट पार्ट तो कई-कई क्यूशनों में होता है कि कुछ चेंजमेंट आ जाता है कि मैंने बताया था 99% 1 आंसर आता है बट 1% चांस है ना इसलिए हमने सोल करके देखा 1 by 3 हमारा आंसर आ गया नेक्स्ट 56 एक्सकेर माइनस य माइनस य य बिल्कुल सेम पैटरेन है उसमें थोड़ा सा नीचे चेंज था ना उपर नीचे सेम नहीं था अब ये देखो उपर सेम पैटरन चल रहा है और नीचे भी सेम पैटरन चल रहा है तो इसका पका 1 आंसर आएगा MBA 26 में आया हुआ क्यूस्टन है तो इसका तो 1 ही आएगा क्या X है Y माइनस जड़ और ये सारे सोल करने के बाद इसका आंसर क्या आएगा 1 आएगा तो इसमें हम मान लेते हैं X बराबर Y बराबर Z तीनों को बराबर मान लेते हैं तो ये क्या बचेगा X स्केर और ये क्या हो गया 0 ये क्या हो जाएगा यहां से X प्लस Z तो X और Z की वैलू Y रख देंगे X की वैलू भी Y और Z की वैलू 2 Y का स्केर क्या हो गया 3 2y का square क्या हो गए अब 2y का square 4y square 4y square में से y square घटाएंगे तो 3y square और 0y की value के है x के बराबर 3x square यहां से y square x minus z बराबर यह 0 हो गया यह क्या हो गए y square और x plus y का square क्या हो जाएगा 2 z का square और 4 z का square beide 3 z का square और Z किसके बराबर Y के वन अमारा आंसर आ गया नेक्स्ट कुश्चन नेक्स्ट कुश्चन यदि X स्टार Y किसके बराबर होता है 3X प्लस 2Y तो 2 स्टार 3 प्लस 3 स्टार 4 की वैल्यू नहीं करनी है SST 2005 में आया है वो क्यूस्चन है ये तो हम कैसे सोल करेंगे इसको 2 स्टार 3 की वैल्यू कितनी आज जाएगी 3X की वैल्यू के है 2 प्लस में 2 और Y की वैल्यू के है 3 तो क्या हो गया 3 तू जा 6 प्लस में 3 तू जा 6 क्या हो गया 12 अब दूसरा क्या है 3 स्टार 4 3 X की वैल्यू के है 3 प्लस 2 और Y की वैल्यू कितनी है 4 तो कितना हो गया 3 3 जा 9 प्लस में 4 2 जा 8 तो कितना हो गया यहाँ पर 17 तो 2 स्टार 3 प्लस में 3 स्टार 4 की वैल्यू क्या होगी 2 स्टार 3 की वैल्यू के है 12 और 3 स्टार 4 की वैल्यू के है 17 तो मारा आंसर क्या आजाएगा 29 हमारा आंसर आजाएगा तो best value रखे और हमें तोल करके देखना था अब next question यदि x star y की value x square plus y square plus xy plus 1 हो तो 1 star 2 star 3 की value बतानी है SST 2003 में आया question है यह इस type की question भी बहुत देखने को मिलते हैं तो क्या करेंगे 1 star 2 star 3 तो पहले तो 1 star 2 की value निकालेंगी तो 1 x की जगे 1 रख लिया और y की जगे 2 तो x square 1 का square plus 2 का square plus x की value क्या है 1 y की value कितनी है 2 plus में 1 1 plus 2 का square क्या हो गया 4 और 2 यह क्या हो गया plus 1 1 into 2 क्या हो गया 2 और plus 1 क्या हो गया 5, 7 और 8 8 हो गया अब क्या है यह जो आया है न 8 अब इसकी value रख दो इधर 1 star 2 की value क्या गया 8 8 star 3 की value निकाल लिए अब यहां तक तो हमारा soul हो चुका है अब हमें 8 star 3 की value निकाल लिए 8 star 3 की value निकालो क्या होगा पहले वाड़े का square फिर दूसरे का square प्लस में दोनों की multiply प्लस में 1 तो इसमें क्या हो जाएगा 64 प्लस में 3 3 जा 9 8 3 जा 24 प्लस 1 9 प्लस 1 क्या हो गया 10 इन दोनों को जोड़ो 4 4 8 और 6 2 8 और प्लस 10 तो आंसर अमारा क्या हो गया 98 98 अमारा आंसर हो गया नेक्स्ट क्यूशन यदि प्लस एक ऐसी संकिरिया है की A प्लस B पराबर 2A होगा यदि A greater than B हो C प्लस B होगा यदि A less than B हो और A square होगा यदि A बराबर B हो यदि प्रिक्रिया यूज करते होए हमे वैल्यू निकालनी है 7 5 प्लस 7 4 प्लस 4 3 इन टू 5 प्लस 5 और माइनस 15 प्लस 11 इसका यूज करते होए हमे वैल्यू निकालनी है की हमारी वैल्यू कितनी आएगी तो कैसे करेंगे हम इसमें अब ही देखो 5 प्लस 7 की वैल्यू क्या आएगी हमें बताना है यह मैं प्लस मान रही हूँ 4 प्लस जो भी ओप्रेस्टन है यही लिखा है मैंने 3 इंटू 5 अब यह क्या है इसमें 3 प्लस 7 की वैल्यू क्या आएगी देखो अगर A B से चोटा है तो क्या आएगी हमारी वैल्यू दोनों का सम कर दो दोनों का सम कर दो तो 5 प्लस 7 क्या होगा है 12 अगर दोनों बराबर है A और B दोनों बराबर है तो पहले का स्केर कर दो तो 4 का स्केर क्या हो जाएगा 16 अब क्या 3 इंटू में दोनो 5 इंटो 5 प्लस 5 दोनो बराबर है तो पहले का स्केर कर दो क्या होगा है 25 माइनस 15 और 11 में से 15 बढ़ा है तो पहले वड़ा ही हो जोगा पहले वड़ा का 2 टाइम कर दो इसका तो क्या होगा है 30 और माइनस 3 अब इसको 6 करेंगेGameाथ टो क्या है का 12 में 16 जोडेंगे तो क्या आएगा 28 आएगा 25 3 जा 75 माइनसथ 33 अब क्या हो गए 28 75 में 33 माइनस करेंगे तो क्या बचेगा 42 अब क्या हो जाएगा 7 4 जा 7 6 जा 4 2 जा 4 3 तो मारा आंसर क्या हैगा 2 upon 3 आ जाएगा Next question Next question है Next question इससे पहले वीडियो में करवा चुक्यू मैं किसी दूसरे चैप्टर में आया था ये तो अगर हो जाए तो ठीक नहीं आएगा तो next वीडियो में इस question को करवाँगी आज के लिए इतना ही करेंगे दन्यमाद